हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर Rawat Choudhary. फ्रेंड्स, आप लोग जानते हैं कि मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि आप लोगों के साथ कुछ ऐसे क्लिनिकल एक्सपीरियंसेस मैं शेयर करूं, कुछ मेरा ऐसा तजुर्बा आपके साथ शेयर करूं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा मिल सके और बहुत सी जगह आप बिना मेडिसिन के अपनी डाइट, लाइफ स्टाइल से अपनी बीमारी को ठीक कर सके। टेस्टोस्टेरोन एक ऐसा हार्मोन जिसका चारों तरफ जो है यूथ, यंग बॉयज़ और मेल्स के अंदर पर्टिकुलर डिस्कशन किया जाता है और जिसके लिए हर कोई परेशान रहता है कि उनकी बॉडी के अंदर शायद टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कहीं कमी तो नहीं हो गई है। फ्रेंड्स, मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि टेस्टोस्टेरोन के हार्मोन की कमी जो है इसको किस तरह से जो है आप बिल्कुल नेचुरल वे में ठीक कर सकते हैं। ये कोई हार्मोन अलग से हमारी बॉडी के अंदर कोई वीआईपी हार्मोन नहीं है, मैं ऐसा कहना चाहूँगा। जिस तरह से बाकी हमारी बॉडी के अंदर सारे हार्मोन बनते हैं उसी तरह से ये हार्मोन भी बनता है। ओवरऑल आप देखें तो मैं मेरी क्लिनिक के एक्सपीरियंस से बात करूं तो मैंने देखा कि एक तरफ तो बिल्कुल यंग एज ग्रुप के बॉयज़ आ रहे हैं जो 20 प्लस एज ग्रुप में है, थर्टीज़ के एज ग्रुप में है और जिनके अंदर इस हार्मोन की कमी देखने को मिल रही है और वो अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ और सेक्सुअल हेल्थ से परेशान है क्योंकि उनकी बॉडी में मेल सेक्स हार्मोन टेस्टोस्टेरोन की कमी है। वहीं दूसरी तरफ मैं ऐसे पुरुषों से भी मिलता हूं जिनका एज ग्रुप 50, 60 या 70s तक के एज ग्रुप में है, जो अपने आप को एज के अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो फिजिकली, मेंटली और सेक्सुअली अपने आप को फिट पाते हैं। फ्रेंड्स, ये चेंज क्यों, ये इस तरह का बदलाव जो है इतना जनरेशन या एज ग्रुप के अंदर क्यों देखने को मिल रहा है, बस ये एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं जिससे बहुत से यूथ जो इधर उधर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी के लिए कोई treatment ढूंढ रहे हैं या टैबलेट्स, कैप्सूल्स या इंजेक्शंस खा रहे हैं, वो लोग इससे बच सकें और अपनी लाइफ स्टाइल को ठीक करें जिससे लाइफ लॉन्ग उनकी बॉडी के अंदर इस हार्मोन की कमी का सामना नहीं करना पड़े। अगर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी के एक बार सिम्टम्स मैं आपको थोड़ी से शॉर्ट में बता दूं तो वो मेल्स जिनको अपनी बॉडी के अंदर लो लिबिडो फील होता है, जिनको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन फील होता है, प्रीमेच्योर एजुकेशन की प्रॉब्लम फील होती है, मैरिड लाइफ में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम आ रही है, जिनको दाढ़ी मूंछ प्रॉपर नहीं आ रही है, जिनमें मसल्स डेवलपमेंट नहीं हो रही है, बोन्स डेंसिटी कम है, या मेंटली जिनको डिप्रेशन, एंजाइटी या चिड़चिड़ापन फील हो रहा है, ऐसे लोगों के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी हो सकती है। फ्रेंड्स, मैंने बोला कि बिल्कुल जो यंग एज ग्रुप के बॉयज़ आ रहे हैं उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी है। तो ये कौन से बॉयज़ है, अगर मैं मेरे क्लिनिकल एक्सपीरियंस से बात करूं तो ये वो लोग हैं जिन्होंने या तो कुछ बचपन में बहुत ज़्यादा गलतियां की, जिनकी हैबिट्स बहुत ज़्यादा कई तरह से गलत रही, लाइफ स्टाइल अच्छी नहीं रही, जिनकी ईटिंग हैबिट्स और फिजिकल एक्टिविटी अच्छी नहीं रही। मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको बताऊँ फ्रेंड्स, ये वो लोग हैं जो फास्ट फूड्स खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं, बर्गर खा रहे हैं, चाउमीन खा रहे हैं, पैक्ड फूड आइटम्स खा रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं, कोई तरह से तंबाकू ले रहे हैं, अल्कोहल ले रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक्स ले रहे हैं। ये वो लोग हैं जो हरी सब्जियां नहीं ले रहे हैं, जो फ्रूट्स नहीं ले रहे हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स नहीं ले रहे हैं, जूसेस नहीं ले रहे हैं, जो डेली जो है कम से कम मिनिमम टू आवर्स जो है ग्राउंड में नहीं बिता रहे, वो मोबाइल पे गेम्स खेल रहे हैं। स्क्रीन टाइम उनका खूब है लेकिन ग्राउंड टाइम जिनका जीरो है, या ठीक है कभी कभार जोश आ गया, थोड़े दिन जिम चले गए, थोड़े दिन ग्राउंड चले गए। पहले की अगर मैं बात करूं तो लगभग पाँच साल पहले तक भी मैं देखता था कि इस तरह के यंग मेल्स क्लिनिक में नहीं देखने को मिलते थे, जिनको टेस्टोस्टेरोन या सेक्सुअल लाइफ की कोई प्रॉब्लम लेके क्लिनिक पे आते हो, बहुत कम ऐसा रेशियो देखने को होता था। लेकिन पिछले पाँच साल से पर्टिकुलरली ये बहुत ज़्यादा ऐसे केसेज आ रहे हैं जिनमें बिल्कुल यंग एज ग्रुप आ रहा है, सर मेरा टेस्टोस्टेरोन कम हो गया और मुझे उससे बाकी सारी प्रॉब्लम्स है। फ्रेंड्स, ये वही जनरेशन है जो पिछले आठ दस साल से अपनी बॉडी का बिल्कुल ध्यान नहीं रख रही थी, जो ग्राउंड्स में जाके जिन्होंने कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी नहीं की और जिन्होंने घर का हेल्दी फूड नहीं खाया और बाहर के फास्ट फूड्स या घर पे बाहर से लाके और इस तरह के अनहेल्दी ईटिंग हैबिट्स इनकी रही है, जिन्होंने की नींद भी प्रॉपर नहीं हो रही, जो सात से आठ घंटे की एक साउंड स्लीप नहीं ले रहे, क्योंकि नाइट में भी ये सोशल मीडिया पे बिजी रहते हैं, इनका नेट ऑन ही रहता है। फ्रेंड्स, दूसरी तरफ मैंने बताया मेरी क्लिनिक पे ऐसे बहुत से लोग हैं जो आते हैं जो 50, 60 या 70s तक के एज ग्रुप में मैं कह रहा हूँ, जो एज के अकॉर्डिंगली मैं बात करूँ, जिनकी फिजिकल, मेंटल और सेक्सुअल हेल्थ बहुत अच्छी देखने को मिलती है। जब उनसे उनकी जो है लाइफ स्टाइल के बारे में बात करते हैं, डाइट से बात करते हैं, तो वो ऐसा क्या कर रहे हैं जिससे उनकी जो है ओवरऑल हेल्थ अच्छी है, बस वही मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊँ, सबसे पहला है फिजिकल एक्टिविटी। आपको फिजिकल एक्टिविटी अच्छी रखनी है। अगर आप कुछ समय पहले तक देखें तो गांव के अंदर या खेतों के अंदर ज़्यादातर जो लोग काम करते थे तो पूरे दिन फिजिकल एक्टिविटी करते थे। आज भी जो लोग फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं, इस तरह के शारीरिक काम कर रहे हैं, मैंने देखा उन लोगों के अंदर सेक्सुअल वीकनेस बहुत ही कम केसेस आपको देखने को मिलेंगे। यूजुअली फ्रेंड्स वो हमेशा आपको फिजिकली, मेंटली और सेक्सुअली हमेशा आपको हेल्दी मिलेंगे। ये मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस है। वहीं दूसरी तरफ जो लोग शहर में बैठे हुए हैं या सिटी में बैठ के भी जो फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे, ऐसे जो मेल्स हैं उनके अंदर सेक्सुअल वीकनेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। उसके बाद के अंदर जो है अगर आपकी नींद सात से आठ घंटे नहीं हो रही है तो आपकी बॉडी के अंदर ये दिक्कत आने वाली है। एंड उसके बाद हम बात करते हैं डाइट की। डाइट एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आप जैसा खाएंगे उस तरह से आपके बॉडी को न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, पोषक तत्व मिलेंगे और वही ओवरऑल बॉडी के आपके हार्मोन्स और ओवरऑल आपकी हेल्थ की डिसाइड करेंगे। ऐसे के अंदर एक फूड आइटम्स ऐसा है जिसको मैंने मेरी स्टडी में भी देखा और जिनको मैंने ओवरऑल ऑब्जर्व किया है कि वो मेल्स के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ाने में बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, और वो है प्याज, जिसको आप Onion कहते हैं। फ्रेंड्स, Onion या हम प्याज की बात करें तो ज़्यादातर घरों में ये खाया जाता है, कुछ घरों में नहीं खाया जाता, तो वहाँ दूसरे फूड आइटम्स है जो उनकी डाइट में शामिल है, जो उनको हेल्दी रखता है। अगर मैं गांव में बात करूं तो आज भी बहुत सी जगह जो है सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार प्याज खाया जाता है। अब सब्जियां घरों में बहुत ज़्यादा आने लगी है। पहले जब सब्जियां नहीं भी आती थी तो थोड़ा सा मिर्ची ले लिया जाता था या दही और जो है छाछ वगैरह ले ली जाती थी, तो सिर्फ प्याज और रोटी खाई जाती थी। और ऐसे लोगों के अंदर फ्रेंड्स कभी भी किसी तरह की वीकनेस नहीं देखने को मिलती थी। आज के टाइम भी मैंने मेरे क्लिनिक पे इस एक्सपीरियंस पे कंक्लूजन पे आया कि वो लोग जो अपनी डाइट में रेगुलर प्याज लेते हैं, ऐसे मेल्स के अंदर कभी भी कोई तरह की वीकनेस आपको नहीं देखने मिलती। और अब तो ऐसी स्टडीज भी आ रही है जो क्लिनिकली लैब के अंदर भी जो साइंटिफिकली प्रूव हो गया कि क्यों अगर आप प्याज को रेगुलर अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो आपको पर्टिकुलरली जो है आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी नहीं आएगी। फ्रेंड्स, स्टडीज और रिसर्च ये कहती है कि जो मेल्स रेगुलर अपनी डाइट के अंदर प्याज लेते हैं उनका Testosterone level बहुत तेजी से बढ़ता है, क्योंकि प्याज के अंदर क्वेरसेटिन नाम का एक कंपाउंड होता है जो आपकी ब्रेन में जाके एलएच हार्मोन को बढ़ाता है और एलएच हार्मोन आपकी बॉडी के अंदर लेडिग सेल्स को स्टिमुलेट करता है, जो आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन सिक्रेशन को बढ़ाता है। और ये बहुत सी स्टडीज है जिसको आप भी देख सकते हैं गूगल पे जाके, जो ये प्रूव कर रही है कि रेगुलर अगर आप प्याज ले रहे हैं तो आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का लेवल बहुत तेजी से बढ़ेगा। वहीं दूसरी तरफ अगर आपकी बॉडी के अंदर कमी पाई गई है और आप प्याज को डाइट में शामिल करेंगे तो बढ़ाने में मदद करेगा। और इसके साथ में अगर आप शुरू से ही इसको अपनी डाइट के अंदर रेगुलर रखेंगे तो आप समझ सकते हैं नेचुरली कि आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी होगी ही नहीं। फ्रेंड्स, स्टडीज कहती है कि प्याज अगर आप खाते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड का लेवल बढ़ाता है, जो आपकी ब्लड वेसल्स को डायलेट करता है, जिससे आपकी खून की नसों के अंदर ओवरऑल सर्कुलेशन बढ़ाता है, जिससे वो पुरुष जिनको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम है या प्रीमेच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम है, उसमें ये बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचाता है और आपको ईडी और पीएमई की प्रॉब्लम नहीं होगी। फ्रेंड्स, इसी तरह से ये आपके हार्ट को भी हेल्दी रखता है। अभी हमने बात की नाइट्रिक ऑक्साइड लेवल बढ़ाता है तो ये आपके हार्ट को भी हेल्दी रखेगा, आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रखेगा, ये आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, वहीं आपकी बोन हेल्थ और आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी हेल्दी रखता है और आपके ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है। स्टडीज कहती है कि मेल्स के अंदर ओवरऑल स्पर्म काउंट को भी बढ़ाता है। इसके अंदर स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज भी होती है जो आपके स्टेमिना को बढ़ाती है, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाती है और आपको कैंसर से भी बचाता है। अब हम समझें कि किस तरह से प्याज को खाया जाता है, आपको मैक्सिमम फायदा मिलेगा। देखिए, ऐसे तो आप इसको सब्जी में भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप प्याज का मैक्सिमम फायदा लेना चाहते हैं तो सबसे अच्छा तरीका इसको कच्चा खाएं, आप इसको सलाद के रूप में काट के खाएं और जब भी आप खाना खाने बैठे उस टाइम आप प्याज को सलाद के अंदर जरूर खाएं। इतने सारे फायदे मैंने आपको बताए हैं, मैंने प्रैक्टिकल इसके एक्सपीरियंसेस जो है वो भी आपके साथ शेयर किए हैं। तो फ्रेंड्स, आप चाहते हैं कि अगर आपको लो टेस्टोस्टेरोन की प्रॉब्लम नहीं हो, आप फिजिकली हेल्थ रहें, मेंटली हेल्थ रहें, सेक्सुअली फिट रहे, आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी स्टेमिना हमेशा बना रहे, तो आप प्याज को जो है अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। Thank you.